नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि Nifty 50 कल 21 मार्च के दिन कहां पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। बट उससे पहले देखते हैं मार्केट ने आज कहां पे कामकाज किया और मार्केट में कैसा दिन रहा। दोस्तों, पहले तो मार्केट ने हमें एक गैप डाउन ओपनिंग दी। गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद दोस्तों पहली कैंडल से अगर आप नोटिस करोगे मार्केट के अंदर एक डाउन ट्रेंड चला और मार्केट ने 10 बजे तक यहाँ पे तकरीबन sixteen thousand, sixteen thousand eight hundred eighty के लेवल को यहाँ पर छू लिया था। दोस्तों यहाँ से फिर मार्केट एक पुल बैक लेती है, पुल बैक लेने के बाद वापस ऊपर जाती है टुवर्ड 16,950। इसी लेवल पर मार्केट को फिर रिजेक्शन मिलती है और उसके बाद फिर कंटिन्यूअस नीचे की तरफ जर्नी मार्केट में शुरू हो जाती है। तकरीबन 1 बजे तक मार्केट ने अपने दिन का लो 16,830, 16,830 के लेवल पर मार्केट ने यहाँ पर छुआ। इसके बाद फिर से मार्केट में एक पुल बैक लेने की कोशिश की, लेकिन इस टाइम मार्केट रिजेक्ट कर जाती है। 2 बजे यहाँ पर हम 16,850, अठारह, आठ, सोलह आठ सौ पचास के लेवल पर आते ही इमीडिएटली मार्केट एक डब्ल्यू पैटर्न बनाते हुए ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देती है और तकरीबन सवा तीन बजे तक हम 17,000 का लेवल दोबारा से रीटेस्ट कर लेते हैं। क्लोजिंग जो हमें मिलती है वो मिलती है सोलह सत्रह हज़ार के नीचे टुवर्ड्स 16,988 लेवल्स के आसपास। अब बात करते हैं मार्केट कल कहाँ पे ओपन हो सकती है। इसके लिए एक बार ग्लोबल सिनेरियो का रुख करना पड़ेगा और ग्लोबली अगर आप मार्केट देखेंगे तो डाउ जोन्स वीडियो बनाते समय इस टाइम पर 323 पॉइंट्स, नैस्डैक की बात करूं तो नैस्डैक यहाँ पर, अ, माइनस फोर्टी नाइन पॉइंट्स और अगर मैं एस जी एक्स निफ्टी की बात करूं, अ, एस एंड पी इंडेक्स की बात करूं तो यहाँ पर माइनस, सॉरी माफ़ कीजिएगा, प्लस एटीन पॉइंट्स और अगर मैं एस जी एक्स निफ्टी की बात करूं तो प्लस फिफ्टी सिक्स पॉइंट्स के साथ यहाँ पर चल रहा है। तो ये सभी चीज़ें दोस्तों कल आपको मार्केट में एक फ्लैट टू पॉजिटिव ओपनिंग बता रही हैं और मार्केट कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं, लेकिन एक फ्लैट टू हल्की सी पॉजिटिव ओपनिंग आपको देने में कल सक्षम रह सकता है। तो मार्केट ओपनिंग में ही आपको यहाँ पर टुवर्ड्स द 17,050 लेवल, मतलब 17,050 के आसपास आपको कहीं पे आपको ओपनिंग यहाँ पर करती हुई दिख सकती है कल मार्केट के अंदर। तो आपको क्या करना होगा दोस्तों, वेट करना होगा आपको मार्केट के अंदर ये अपने दिन का हाई जो अगर आप नोटिस करोगे आज Nifty 50 के अंदर तकरीबन यहाँ पर sixteen thousand, seventeen thousand and fifty eight, सत्रह हज़ार अट्ठावन इस लेवल के आसपास है। इसके ऊपर अगर मार्केट सस्टेन कर देती है, 5 मिनट की कैंडल क्लोज हो जाती है, तो फिर हम कॉल की पोजीशंस में पोजीशन बनाना पसंद करेंगे। ऊपर की तरफ टारगेट 17,100 और 17,150 तक के हो सकते हैं। नीचे की तरफ दोस्तों तभी हम पोजीशंस बनाएंगे मार्केट में जब मार्केट इसी लेवल से आपको एक रिजेक्शन लेती हुई नजर आएगी और 16,950 इसके नीचे सस्टेन करेगी। अगर इसके नीचे सस्टेन करती है तो पुट की पोजीशन हम बनाना पसंद करेंगे और टारगेट नीचे की तरफ 16,900 और 16,835, इस दो लेवल्स तक मार्केट फिर ट्रैवल कर सकती है। सो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। लाइव स्ट्रीम को देखते रहें बिकॉज उसके अंदर जो मैं लेवल मार्क करता हूँ आप उसका भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.